गुद मॉर्णिंग मैं दिया स्टूडेंट्स, हाव यू, आई होग यू अलां फाइन सेफ अट यू होग तोड़ी वी विल डू exercise 9.5 इना वा घीकेग्लास, बिटा आज हम हमारी घीकेग्लास में exercise 9.5 करेंगे, और 9.5 exercise में क्या है, आपको ना एक passage दिया हुआ, जैसे कि आपने इंग्लिश में भी किये हुए है पहले भी, कि passage दिया हुए है passage को आपने ध्यान से read करना है और उसे बाद नीचे उसके कुछ question दिये हुए है passage से ही related आपने उन questions को ध्यान से करना है आप passage को ध्यान से read करें hen तभी आप questions के answers को दे पाएंगे आप जैसे lesson को read करते हो उसके बाद ही चाहे उसमें true false है mcq है या question answer है तो आप उनको तभी solve कर सकते हैं तो उसी तरीके से इस passage को है कि passage को आप ध्यान से सुनेंगे समझेंगे और उसके बाद questions के answer reply करेंगे कि विटा आप अपना पेज नंबर 52 निकालेंगे हम स्टार्ट करते हैं read the passage given below नीचे दिये गए passage को पढ़ो and answer the following questions और प्रशनों के उत्तर दो बॉबी है जे न्यू वाई साइकल बॉबी के पास एक नई साइकल है it is blue and red in color यह है नीली नीला और लाल रंकी है कि जो उसकी साइकल है वो नीले और लाल रंकी है it was a gift from his big brother बंडी यह है उनके कित के बॉबी के यह है उसके बड़े भाई उनके बड़े भाई ने उनको गिफ्ट की थी भेट की थी he here is behind the big bush in front of the park उन्होंने इसे अपने पार्क के सामने बड़ी जाडी के पिखें छिपा दिया था एक जाडी थी उनके सामने पार्क में तो जो जाडी थी उस जाडी के पिखें उस साइकल को छिपा दिया था Banti wanted to surprise his little brother Banti अपने छोटे भाई को surprise आस चर्या चकी करना चाहता था उसको हैरान करना चाहता था कि मैं आपके लिए साइकल लाया हूं When Bobby looked behind the bush he saw the bicycle जब Bobby ने जाडी के पीछे देखा तो उसने देखा कि साइकल वहाँ पर जाडी के पीछे है Bobby jumped with joy and gave his brother a tight hug तो जब Bobby ने साइकल को देखा तो क्या हुआ वो खुशी से बहुत ज़्यादा उच्छल गया उसको इतनी खुशी हुई कि बहुत ही ज़्यादा और उसने अपने बड़े भाई को गले लगा लिया Bobby loved his bicycle Bobby अपनी साइकल को बहुत पसंद करता है उसको बहुत प्यार करता है Every evening he rides on it हर शाम वह उस पर सवारी करता है and cleans it carefully with a duster और सावधानी पूरवक ध्यान से उसे साफ करता है कि इसको cycle को बेटा यह आपका पैसे था उसके बाद हम इसमें नीचे जो questions है उनको read करते हैं और questions जो हमें दिये हुए हैं उनमें option भी दिये हुए है MCQ questions हैं तो आप इनको ध्यान से सुनेंगे और फिर अपनी बुक में इनको फिल करेंगे question 1 है what is the color of bobby by cycle bobby की cycle का रंग क्या है जो bobby के पास cycle थी उसका color क्या है A. brown B. black C. red D. blue and red तो बेटा जो bobby के पास cycle थी उसका color क्या था brown, black, red या blue and red तो क्या option सही है हमारा D option D part जो है वो हमारा बिल्कुल सही है हम D पर tick लगाएंगे ओके second question देखिए what is the name of bobby's brother bobby के भाई का नाम क्या है bobby का जो भाई था जिसने उसको cycle gift की थी उसका नाम क्या है A. tom B. tim C. john या D. bunty तो क्या नाम है उसका D option हमारा इसमें सही है bunty bobby के भाई का नाम क्या है bunty okay बटा question number third who loves the bicycle cycle किसे पसंद है cycle को कौन प्यार करता है A. bobby B. bunty C. tom और D. option है हमारा none of the इन में से कोई नहीं तो बेटा इसमें कौन सा option हमारा सही है किसको cycle ज्यादा पसंद है A. option हमारा सही है bobby क्या आएगा bobby bobby पर हम tick लगाएंगे done okay next question है बेटा हमारा question number fourth what is the opposite of love what is the opposite of love love means frame प्यार प्यार का विपरित क्या है प्यार का जो opposite है वो क्या है A. round B. short C. hate and D. big तो जो love का opposite आएगा वो क्या आएगा बेटा इसमें हमारा C. option सही है hate प्यार नफरत नफरत करना ठीक है तो इसमें C. option पर हम tick लगाएंगे last question है हमारा question five who cleans the bicycle cycle की सफाई कौन करता है cycle को कौन साफ करता है A. bobby B. bunty C. both A and B and D. none of the इन में से कोई नहीं तो बेटा जो cycle है cycle को कौन साफ करता है bunty या bobby दो option आप देखिए पहले क्योंकि दोनों तो करते नहीं और इन में से कोई नहीं ये option भी हमारा wrong है तो कौन करता है जो cycle की सफाई है bobby ओके बेटा ये बेटा आपका जो exercise आपकी है 9.5 ये complete होती है और आप last question जो हमारा fifth है इसमें bobby पर tick लगाएंगे और option हमारा सही option है ओके बेटा आपके से ध्यान से अपनी बुक में फिल करेंगे समझेंगे और फिर अपनी बुक में फिल करना thank you and have a nice day